नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का dbnews में। मैं हूं आपके साथ रेशु त्यागी। भगवान से वरदान मांगने के लिए तो ऋषि मुनियों ने खूब तपस्या की और भगवान ने खुश होकर उन्हें वरदान भी दिए। अब कलयुग में यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आशीर्वाद पाने के लिए बागपत में एक शिक्षक ने तपस्या शुरू कर दी है। शिक्षक का कहना है कि अगर उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ उससे मिलने नहीं पहुंचे तो वो आने वाले वक्त में अपने प्राण भी त्याग सकता है। कहते हैं कि तपस्या में इतनी ताकत होती है कि देवलोक से भगवान को भी धरती पर आकर भक्त की हर इच्छा पूरी करनी पड़ती है। जिसने भगवान से जो भी मांगा उसे वो ही मिला। इसी तपस्या को लेकर यूपी का बागपत भी आजकल सुर्खियों में है, क्योंकि यहाँ भगवान को प्रसन्न करने या फिर वरदान के लिए नहीं, बल्कि यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आशीर्वाद के लिए एक शिक्षक तपस्या कर रहा है। बागपत के खेकड़ा के सानक्रोद गांव में पढ़ाने वाले शिक्षक नरेंद्र त्यागी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का फोटो सामने रखकर 3 जून से तपस्या कर रहे हैं कि योगी उनकी तपस्या से कब खुश होंगे और उनसे मिलने बागपत आएंगे। योगी आदित्यनाथ के फोटो को सामने रखकर बस उन्हीं के नाम की माला जपी जा रही है। तपस्या के साथ-साथ नरेंद्र त्यागी ने मौन व्रत भी रखा हुआ है। जब योगी आएंगे और नरेंद्र त्यागी कहकर पुकारेंगे, उसी के बाद त्यागी जी कुछ बोलेंगे। नरेंद्र त्यागी उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ से मुलाकात करने लखनऊ भी गए, लेकिन वहां उनकी मुलाकात उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ से नहीं हो पाई, जिसके बाद वो बेहद परेशान हो गए। योगी से मिलने की तपस्या करनी उन्होंने शुरू कर दी और उसके बाद तपस्या पर बैठने से पहले त्यागी ने ये तक कह दिया कि योगी जी नहीं आए तो मैं अपने प्राण दे दूंगा।
मैं लखनऊ भी गया, दो एप्लीकेशन वहाँ मैंने ऑफिस में भी दी है और एक मंत्री जी को भी दी है। सुनवाई अभी तक तो मुझे कोई दिखाई नहीं दिया, अब कैस आवाज़ कुछ सुनवाई की हो रही है। सरकारी अधिकारी एक आया यहाँ आज तहसीलदार, शुरू में जिस वक्त हम लखनऊ हुए उस टाइम पे मतलब एसओ आया यहाँ, एसओ खेकड़ा, उसने आके कही तुम अपनी डिमांड बताओ, तुम्हें लोन लेना है या तुम्हें मतलब किसी लड़के की नौकरी लगवानी है। इन्होंने कह दिया, हम उस टाइम पे लखनऊ हुए, इन्होंने कह दिया कि हमारी डिमांड ये नहीं है, हमें तो आशीर्वाद चाहिए केवल योगी जी का। मैं तो चाहता हूँ अपनी तरफ से जीवन दान लड़के के लिए, और योगी जी का मतलब आशीर्वाद चाहता है यू, और इसका जो है आशीर्वाद देकर मेरी तरफ से जीवन दान दिया जाए।
और ये कह रहा है चाहे प्राण चले जाओ, बाकी मैं तपस्या से हटूँगा नहीं। इतने भगवान मान के मैं योगी जी को मतलब तपस्या कर रहा हूँ। जब तक मुझे आधे आशीर्वाद नहीं देंगे जब तक मैं खड़ा ही रहूंगा, चाहे प्राण चले जाओ।
साधु और सन्यासी की हट के आगे किसी की नहीं चलती और अब एक शिक्षक भी मानो तपस्वी बन गया है। शायद इसीलिए नरेंद्र त्यागी को कोई कुछ भी नहीं समझा पाया। योगी आदित्यनाथ का कोई संदेश अभी तक न आने पर तपस्या में बैठे इस शिक्षक ने चार दिन से अन्न और जल भी अब त्याग दिया है। योगी आदित्यनाथ को भगवान मानकर नरेंद्र त्यागी लगातार तपस्या कर रहे हैं। परिवार और गांव के लोगों ने खूब समझाया, लेकिन किसी की बात समझने के लिए नरेंद्र त्यागी तैयार ही नहीं। नरेंद्र अब इस बात पर अड़े हुए हैं कि योगी जी को बागपत आकर ही उन्हें आशीर्वाद देना होगा। हालांकि नरेंद्र की कोई और इच्छा नहीं है, बस इतनी सी इच्छा है कि योगी जी आएं और आशीर्वाद दें, उसके बाद उसकी जिंदगी सफल हो जाएगी। बागपत के पुलिस प्रशासनिक अधिकारियों ने भी नरेंद्र त्यागी को समझाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी, लेकिन नरेंद्र अपनी हट छोड़ने के लिए तैयार नहीं।
देखिए, ये केवल योगी आदित्यनाथ जी को अपना इष्ट देव मानकर उनके लिए तपस्या कर रहे हैं। उनका कहना है कि जब तक वो खुद यहाँ पे नहीं आएंगे तब तक मैं अपनी तपस्या नहीं तोड़ूंगा। ये पाँच जून से लगे हुए हैं और आज इनको बाईसवां दिन है। स्वास्थ्य लगातार गिरता जा रहा है और पिछले तीन दिनों से पानी वगैरह पीना भी सब छोड़ दिया है। स्थानीय अधिकारी, एल आई यू इंस्पेक्टर वगैरह है, थाने से एस ओ है, पटवारी कानूनगो और आज तहसीलदार साहब आए थे, तो वो एक तरह से दबाव बना गए हैं।
क्या दबाव?
वो कह रहे हैं कि या तो आप इनका अनशन तपस्या वगैरह तोड़वा दीजिए, वरना अगर इनको कुछ हो जाता है तो उसके जिम्मेवार आप लोग होंगे। ये बिल्कुल इनका कहना है अगर वो नहीं आते, चाहे मेरे प्राण ही मर जाऊँ मैं बेशक से, लेकिन मैं अपनी तपस्या नहीं तोड़ूंगा, इसी तरह से खड़ा रहूँगा।
ये पाँच जून से जो तपस्या कर रहे, तपस्या इन्होंने पहले भी गांव में यज्ञ वगैरह किया था, परंतु इनके इन्होंने इष्ट देव हमारे मुख्यमंत्री आदित्य योगी जी इन्होंने माने हैं और उनका आशीर्वाद ये चाहते हैं कि मुझे आके आशीर्वाद दे के मुझे फलाहार या जैसे भी मेरा मतलब जीवन में आगे चलने की मुझे प्रेरणा दें और वो यहीं आके मेरे साथ वार्ता करें, तभी ना मैं प्राण त्याग दूंगा।
तीन जून से अब तक करीब तेईस दिन से ज्यादा बीत चुके हैं, लेकिन योगी जी का अभी तक कोई संदेश भी नहीं आया। अब देखना होगा कि त्यागी जी से योगी जी खुद मिलने आते हैं या फिर त्यागी जी को अभी और तपस्या करनी होगी। बागपत से dbnews के लिए विश्वजीत चौधरी की रिपोर्ट।